इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ किसी भी mobile phone को फुल reset या फिर format kaise kare. दोस्तों फिलहाल आप देख सकते हैं हमारे पास एक ओप्पो का mobile phone है और यहाँ पे हमारे पास एक रेडमी का भी mobile phone है। सभी मोबाइल में लगभग सेम सेटिंग होता है, थोड़ा सा अलग होता है। मैं आज के इस video me apko दोनों mobile phone के अंदर reset करने का सेटिंग सिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पे अपने mobile phone ko reset करके भी दिखाने वाला हूँ। इस वजह से वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब दोस्तों फिलहाल अगर आपके पास ओप्पो या फिर वीवो या फिर रेडमी का mobile phone है या फिर किसी भी कंपनी का mobile phone है तो यहाँ पे मैं आपको सभी mobile phone का सेटिंग बताता हूँ। आपको सबसे पहले तो यहाँ पे अपने mobile phone के सेटिंग में आ जाना है। तो यहाँ पे सिंपली हम अपने mobile phone का सेटिंग सर्च कर लेते हैं और यहाँ पे हम अपने mobile phone के सेटिंग में आ गए। अब दोस्तों यहाँ पे mobile phone के सेटिंग में आने के बाद आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आने के बाद सबसे नीचे के साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बैकअप एंड reset का। लेकिन दोस्तों हमारे पास जो रेडमी का mobile phone है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन नहीं आता है। यहाँ पे थोड़ा सा सेटिंग जो है चेंज हो जाता है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग में आने के बाद। अब दोस्तों यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जो है आपको जो है reset का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं कहीं पे भी जो है reset का ऑप्शन नहीं है। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर reset का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो ऊपर के साइड में आपको जो अबाउट phone का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पे अबाउट phone पे आ जाते हैं, अब जो है आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फैक्ट्री reset का, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको एक बार जो है सैमसंग के mobile phone में भी करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे हमारे पास सैमसंग का भी mobile phone है। सैमसंग के mobile phone में मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे reset का ऑप्शन आता है। यहाँ पे सिंपली सैमसंग के mobile phone में भी आपको अपने सेटिंग में आना है। सेटिंग में जैसे आप आ जाते हैं, अब जो यहाँ पे आपको अबाउट phone के अंदर भी reset का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग का भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपको सैमसंग के mobile phone ko reset करना है तो सिंपली आपको जनरल मैनेजमेंट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको हल्का नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं reset का एक बटन है, सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं फैक्ट्री डाटा reset यहाँ पे एक ऑप्शन है। यहाँ पे क्लिक करके हम जो है सैमसंग के mobile phone को भी reset कर सकते हैं। अगर आपके पास ओप्पो का mobile phone है तो आपको यहाँ पे जो है बैकअप एंड reset पर क्लिक करना है, reset phone पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इरेज ओल्ड डाटा पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना mobile phone का स्क्रीन लॉक डालना है और यहाँ पे जैसे आप डाल देते हैं आपका ओप्पो का भी mobile phone reset हो जाएगा। और अगर आपके पास एम आई का mobile phone है तो यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है, एम आई के फ़ोन में आपको फैक्ट्री reset पर क्लिक करना है अबाउट phone के अंदर और यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको इरेज ओल्ड डेटा पर क्लिक करना है। यहाँ पे भी आपको जो है अपना पैटर्न लॉक डालना है। पैटर्न लॉक डालने के बाद जो है आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना है। फाइनली आपका mobile phone fully reset हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप किसी भी mobile phone को फुल reset यानी कि फॉर्मेट कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।